मैया मेरी सबसे छुपकर हर रात सिसक कर रोती थी बापू का संघर्स बड़ा था जमाने भर से ताना था बहनाधा पेट थी खाती भूख नहीं ये बहाना था फटे जेव थे फटे थे कॉलर उनको भी सिलवाना था बापू को था दर्द बहुत पर रिक्सा खिचने जाना था कलम के साथ ही रिस्ता था कलम दिन रात में घिस्ता था हाथों में पर गए छाले पर जरा नहीं सिसकता था नैन में तेरे जो सपना था वो हम सब का अपना था और उसको पूरा करने को मुझको तो आग में तपना था छत जो घर की तपक रही थी उसको भी तो भरना था जिस कर्म को जनमा लाल तुने उस कर्म को पूरा करना था पर वों से नाता तोर दिया घर से भी मुखमोर लिया पत्थर बहुत थे राहों में गिन गिन कर सब को तोर दिया तो मैया को अब बतलाना है सपना उसका साकार हुआ और देख लाला आज उसका वर्दी में तैयार हुआ तो मा मैं अब तुमको बतला दू तो मा मैं अब तुमको बतला दू पहले वाली बात नहीं वो पहले जैसे दिन नहीं और पहले जैसी रात नहीं अब बहना को कह दे ना आधा पेट नखाना है और कह दे ना पिताजी से अब खर्चा नहीं भिजवाना है ना तुझे माजना है बरतन ना बाबू कीचेगा रिक्षा देख सब दुखदूर की आप पूरी कर दी हरी चा देख सब दुखदूर की आप पूरी कर दी हरी चा कठिन का बस्याद